नमस्कार दोस्तों मैं हूँ सचन और सौगते आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल वाइरल एडू इन्फो में दोस्तों RTE Admissions 2021 के रिगार्डिंग है आप एक लेटेस अब्रेट निकल के आ रही है तो दोस्तों वीडियो को पूरा जरूर देखेगा बिल्कुल भी आप इसकिम्मत करेगा अगर आपको दोस्तों 2021 में अपने बच्चों का एड्मिशन RTE कोटे के अंतरगत प्राइवेट स्कूल में कराना है आप सभी को पता है कि दोस्तों अगर आपके बच्चों का एड्मिशन RTE कोटे के अंतरगत प्राइवेट स्कूल में हो जाता है तो आपके बच्चों के दोस्तों जो फीस होती है बिल्कुल भी यहाँ पर नहीं लगती है आपके बच्चों की जो पढ़ाई होती है फ्री होती है तो दोस्तों 2021 में जो RTE एड्मिशन स्टार्ट होना है इसकी एक लेटेस अब्रेट यहाँ पे निकल के आ रही है यहाँ पे आप निउस देख सकते है राजिसिक्षा केंद्र है इंस्ट्रक्टेड डिस्ट्रिक कॉर्डिनेटर तो कम्प्लीट द फॉर्मिलिटीज फॉर सीट लॉकिंग अंडर RTE विट मैक्जिमम 25 परसेंट कोटा फॉर अनेड़ेट प्राइड प्राइड प्राइवेट स्कूल RSK has asked the official to furnish detail by 26 मैं यानि कि दोस्तो राजिसिक्षा केंद्र है ने सभी जिलों के जो कॉर्डिनेटर है उनको आदेश दिया है कि जो सीट लॉकिंग की जो प्रक्री है वा 26 मही 2021 तर कम्प्लीट कर ली जाए इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं इना सर्कुलर RSK stated that process of admission under free education will start soon officials are instructed to complete the work regarding the selection of school under RTE and other detail furnished after 26 मैं will not be entertained stated the circular तो दोस्तों जो आपके RTE admission 2021 की जो process से यहाँ पर स्टार्ट हो गई है और 26 मही तक दोस्तों यहाँ पर जो school के द्वारा जो भी process की जाती है वो यहाँ पर complete हो जाएगी और दोस्तों बहुत जल्द आपके जो online form बनने की प्रक्री है वो भी आपकी start हो जाएगी अभी तक की दोस्तों जो information है उसके मताबर जो आपके online form बनने की प्रक्री है वो आपकी जुलाई के मंद में start हो जाएगी और जैसे इसके regarding को यह official update आती है इसकी तुरंत जानकरी आपको हमारे चैनल के मादम से provide करा दी जाएगी तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरू कर लिजेगा साथ में bell के आइकन को जरू दवाएगा ताकि आपको सभी प्रकार की admission की update हमारे चैनल के मादम से मिलते रहे तो दोस्तों फिलाल इस वीडियो में इतना है thank you for watching thank you so much